दोस्तों, करंट अफेयर्स के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पहला जो क्वेश्चन करने वाले हैं उसमें हम लोग क्या करेंगे कि दुनिया का कौन सा देश कितनी चैरिटी करता है, इसको लेकर एक इंडेक्स जारी किया गया है। तो इस इंडेक्स को बोलते हैं वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स। गिविंग का मतलब आप जानते हैं देना, किसी को दान करना। तो वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? आंसर हो जाएगा इस इंडेक्स में भारत को चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुल मिलाकर 114 देशों की ये लिस्ट बनाई गई थी, जिसमें कि इंडिया को फोर्टीन्थ चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है। किस चीज़ में? पूरी दुनिया में चंदा देने के मामले में, यानी कि दूसरे देशों की पैसे से मदद करने के मामले में भारत चौदहवें स्थान पर आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं ये इंडेक्स में किस तरीके से कौन-कौन से देश हैं। जैसे कि देखो, इस इंडेक्स में इंडोनेशिया को पहले स्थान पर रखा गया है, केन्या को दूसरे स्थान पर रखा गया है, नाइजीरिया को तीसरे स्थान पर रखा गया है। इसके बाद में सीधे आ जाते हैं इंडिया की तरफ, चौदहवें स्थान पर इंडिया को यहाँ पर रखा गया है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, 114 देशों में भारत को चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ है। करंट अफेयर्स के अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि हाल ही में, हाल ही में सिपरी ईयरबुक 2021 के कौन से संस्करण को लॉन्च किया गया है? तो इसके बावनवें संस्करण को हाल ही में लॉन्च किया गया है। सिपरी नाम की एक संस्था है जो कि हर साल अपनी ईयरबुक को लॉन्च करती है और इस बार इसका बावनवां संस्करण लॉन्च किया गया है, फिफ्टी सेकेंड। तो इसका बावनवां संस्करण हाल ही में लॉन्च किया गया है, जिसमें कि आप देख सकते हैं सिपरी का फुल फॉर्म हो जाएगा Stockholm International Peace Research Institute. SIPRI का फुल फॉर्म हो जाएगा Stockholm International Peace Research Institute. अब इस रिपोर्ट में, इस ईयरबुक में दुनिया भर की बहुत सारी अलग-अलग एक्टिविटीज़ को इंक्लूड किया जाता है। उनमें से एक है कि दुनिया के अलग-अलग देश कितना ज़्यादा परमाणु क्षमता को विकसित कर रहे हैं, उसका भी डेटा इसमें शामिल किया गया है। और इस रिपोर्ट में पता चला है कि दुनिया के तीन देश हैं जो कि अपनी परमाणु क्षमता को बहुत तेज़ी से बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उनमें से एक है भारत, चाइना और पाकिस्तान। पाकिस्तानों को दूसरी देशों से मदद मिल जाती है, भारत अपना स्वावलंबन के तरीके काम कर रहा है। तो ये तीन देश जो हैं इस समय अपनी परमाणु क्षमता को विकास करने का काम कर रहे हैं। अगर हम लोग वर्ष 2021 तक के डेटा को देखें, जनवरी 2021 तक का जो डेटा है वो कुछ इस तरीके से बताता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा परमाणु सक्षम देश है अमेरिका, जिसके पास में 5,550 इस समय जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं। रसिया जिसके पास में 6255 है, चाइना जिसके पास में 350 और इंडिया जिसके पास में एक सौ छप्पन जो है न्यूक्लियर वेपन्स हैं। अगर हम लोग सिर्फ अमेरिका और रसिया को मिक्स कर दें तो 90 परसेंट से भी ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो अमेरिका और रसिया दोनों को मिलकर मिल जाएंगे। अब दोस्तों चूंकि रैंक और इंडेक्स की बात हुई है तो कुछ पुराने रैंक और इंडेक्स का भी रिवीजन कर लेते हैं। जैसे कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया को कौन सा स्थान मिला था? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में इंडिया को 142वां स्थान मिला था और उसमें पहले स्थान पर आया था नॉर्वे देश। इस इंडेक्स को रिलीज़ किया था रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नाम की एक संस्था ने। इसके बाद में आ जाता है स्मार्ट सिटी मिशन स्कीम। इसमें झारखंड को पहला राज्य मिला था, स्थान मिला था। इस इंडेक्स को ministry of housing and urban affairs ने रिलीज़ किया था। आयुष्मान भारत योजना को लागू करने में कौन सा राज्य पहले स्थान पर था? कर्नाटका इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में आ जाता है इंश्योरेंस टेक्नोलॉजी मार्केट के मामले में इंडिया जो है ये दूसरे स्थान पर आया था और पहले स्थान पर आया था चाइना। इसको Standard and Poor's global market intelligence data के द्वारा रिलीज़ किया गया था। इसके बाद में दोस्तों आ जाता है कि एक report E Y renewable energy country attractiveness index, इस इंडेक्स में भारत तीसरे स्थान पर है और अमेरिका इसमें पहले स्थान पर आता है, आया था। इसके बाद में आ जाता है migration and development brief report में largest recipient of remittance in 2020, इस मामले में भारत पहले स्थान पर आता है और इसमें स्वीडन जो है, सॉरी भारत इसमें पहले स्थान पर आता है, स्वीडन का इसमें नाम नहीं होना चाहिए। वर्ल्ड बैंक के द्वारा इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया है। इसके बाद में आता है एक चांडलर इंडेक्स था, चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 में भारत को उनचासवां स्थान मिला है और फिनलैंड को इसमें पहला स्थान प्राप्त हुआ है। दोस्तों बिल्कुल भी मजाक में मत लेना, ये सारी चीज़ें आपको रिवीजन करवा रहा हूँ, एक साथ आपको ये चीज़ें लिस्ट फॉर्मेट में किसी भी चैनल पर नहीं करवाई जाती है। इसके बाद में आ जाता है ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2021, इसमें इंडिया का रैंक है सतासी, इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने लॉन्च किया है। इसके बाद में आ जाते हैं इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021, इंडिया का रैंक आया है फोर्टी नाइन्थ और स्वीडन उसमें पहले स्थान पर आया है। इस इंडेक्स को ई आई यू के द्वारा रिलीज़ किया जाता है। इसके बाद में आ जाता है इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स, जिसमें इंडिया का रैंक है चालीसवां और अमेरिका का स्थान है पहला। इसके बाद में आ जाता है अल्टीमेट मिलिट्री स्ट्रेंथ इंडेक्स, जिसमें इंडिया का रैंक है चौथा और चाइना का इसमें रैंक है पहला। आगे चलते हैं।
ग्लोबल एनुअल सीईओ सर्वे में इंडिया पाँचवें स्थान पर है और अमेरिका जो है इसमें पहले स्थान पर आता है। दोस्तों वापस से हम लोग अपने रेगुलर वीडियो पर आ जाते हैं। पहला, इसके बाद में हमारा करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बना है कि हाल ही में report it don't share it नाम से एक पहल किसके द्वारा शुरू करी गई है? तो आंसर हो जाएगा फेसबुक। हाल ही में फेसबुक ने इस पहल को शुरू किया है जिसका नाम है report it don't share it. तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं नेहा धूपिया आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, एक यहाँ पर इवेंट भी ऑर्गेनाइज किया गया था फेसबुक के द्वारा। अब इस मुहिम में, इस अभियान में क्या चीज़ें हैं, देखो साफ-साफ लिख रहा है रिपोर्ट, क्या चीज़ रिपोर्ट करनी है। अगर आप फेसबुक पर देखते हैं कि बच्चों के प्रति कोई अश्लील चीज़, कोई ऐसी चीज़ जिसमें बच्चों की मानसिक स्थिति बिगड़ सकती है, उन सभी चीज़ों को आप बराबर रिपोर्ट करते रहें। साथ ही साथ में डोंट शेयर इट, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं जिसको शेयर नहीं करना चाहिए, इसके बावजूद भी कुछ लोग ऐसी चीज़ों को शेयर करते हैं, लोगों तक रीच पहुंचाते हैं, तो उसको भी शेयर नहीं करना है। तो ये चीज़ हाल ही में फेसबुक ने इसको शुरू किया है, इस योजना को, तो फेसबुक इसका राइट आंसर हो जाएगा। करंट अफेयर्स का अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य ने हाल ही में रज महोत्सव मनाया गया है? तो हाल ही में ये जो रज महोत्सव है ये भारत के राज्य ओडिशा में मनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा माना जाता है कि, अ, फसल और मानसून की शुरुआत के लिए इस त्यौहार को मनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि मानसून के आने से पहले पृथ्वी में, अ, जो पृथ्वी है उसकी पूजा के लिए इस रज महोत्सव को वहाँ पर मनाया जाता है। ये पृथ्वी के नारित्व कैरेक्टर को यहाँ पर पूजा जाता है। तो ओडिशा राज्य में इसको मनाया जाता है। आप देख सकते हैं इसमें जो महिलाएँ होती हैं उनको मतलब बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है, इसमें रेप्लिकेट किया जाता है कि वो पृथ्वी है, तो पृथ्वी को हम लोग माता मानते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर एक पूजा होता है। तो ये रज महोत्सव जो है ये ओडिशा राज्य में मनाया जाता है। ये जो फेस्टिवल है ये 3 दिन तक वहाँ पर चलता है। इसके अलावा भी ओडिशा में कौन-कौन से महोत्सव और मनाए जाते हैं, त्यौहार मनाए जाते हैं जो कि एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे कि एक हो गया कलिंग महोत्सव, चंदन यात्रा, कोणार्क नृत्य महोत्सव, माघ सप्तमी, छऊ उत्सव, इसके बाद में आ जाता है नौखाई, छतर यात्रा। ये सभी जो महोत्सव आप देख रहे हैं ये सभी ओडिशा राज्य में मनाए जाते हैं। इसके बाद में दोस्तों ओडिशा के बारे में समझते हैं। इसके मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पटनायक, इसके राज्यपाल का नाम है गणेशी लाल। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। जैसा कि आप सभी जानते हैं भारत में दो बहुत बड़े अवार्ड भारत रत्न और पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं। अभी हाल ही में भारत के किस राज्य ने अनाउंस किया है कि वो अपने राज्य के स्तर पर, राज्य के स्तर पर भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों को प्रदान करने का काम करेगा? तो हाल ही में असम इसका राइट आंसर हो जाएगा। असम राज्य के जो सीएम हैं असम राज्य के सीएम कौन है कौन है ये आप लोग बताएंगे, क्योंकि हाल ही में वो चेंज भी हुए थे। तो असम राज्य के सीएम ने अनाउंस किया है कि अब उनके राज्य के संस्करण में भारत रत्न और पद्म पुरस्कारों को प्रदान किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में आसियान डेंगू डे प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा 15 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, डेंगू दिवस के बारे में आप सभी लोग पहले से जानते होंगे, लेकिन जो आसियान कंट्रीज़ हैं, ठीक है, तो ये जो आसियान ग्रुप ऑफ कंट्रीज़ हैं वो लोग भी अब डेंगू के खिलाफ जो अपना काम करते थे उसके लिए, उसके ऊपर जो दिवस है वो वो मनाते हैं 15 जून को। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 15 जून 2021 इस बार जो आसियान डेंगू डे मनाया गया है वो ग्यारहवीं बार मनाया गया है, यानी कि ये इसका ग्यारहवां संस्करण था, जिसमें कि जो आसियान देश के सदस्य हैं वो डेंगू को समाप्त करने के लिए प्रतिबद्ध होते हैं। इस वर्ष के लिए इस दिवस की जो यहाँ पर एक सॉरी दिवस बताने से पहले एक चीज़ बताएंगे, थीम बताने से पहले कि इस दिवस को आसियान देशों ने डब्ल्यू एच ओ के साथ मिलकर डेंगू की रोकथाम के लिए मनाया है। तो किसके साथ मिलकर? डब्ल्यू एच ओ के साथ में मिलकर। वर्ष 2021 की इस दिवस की थीम है ASEAN unite against dengue amidst and pandemic. ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका थीम हो जाएगा। इसके साथ ही साथ में आसियान देशों में कौन-कौन से देश आते हैं ये चीज़ आप लोग कमेंट करके बताना ना भूलें। अब इसमें हम लोग एक नोट देख लेते हैं विशेष रूप से कि एवरी ईयर हर वर्ष 16 मई को नेशनल डेंगू डे भी मनाया जाता है। नेशनल डेंगू डे हर साल सोलह मई को मनाया जाता है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है, आपको कई बार वैसे मैं बता चुका हूँ। इसके बाद में दोस्तों अगला प्रश्न बनेगा कि हाल ही में estimating the burden of food borne diseases नाम से एक रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज करी गई है? तो हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने इस रिपोर्ट को जारी किया है, तो डब्ल्यू एच ओ इसका राइट आंसर हो जाएगा। Option number B will be the right answer, estimating the burden of food borne diseases. तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं the burden of the burden of food borne diseases insubstantial, ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें इस रिपोर्ट को हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा रिलीज़ किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद भी दोस्तों चलते हैं अगला प्रश्न है कि हाल ही में world elder abuse awareness day, elder abuse awareness day विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? बुजुर्गों के प्रति जो दुर्व्यवहार होता है उसके खिलाफ का ये जो दिवस है ये हर साल 15 जून को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि यह दिवस जो है 15 जून को मनाया जाता है। Option number D will be the right answer. यहाँ पर आप देख सकते हैं जून 15 world elder abuse awareness day, जो कि हर साल 15 जून को मनाया जाता है। वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम हो जाएगा वो हो जाएगा एक्सेस टू जस्टिस, ये इसका थीम हो जाएगा जो कि आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सैंतालीसवां जी सेवन लीडर्स का जो समिट है, सम्मेलन है, वो किस देश में आयोजित किया गया है? तो जी सेवन देशों में जो जो सात देश आते हैं उनका जो सैंतालीसवां लीडर्स का जो समिट है इसको हाल ही में यूके देश में आयोजित किया गया है। इसको हाइब्रिड मॉडल से आयोजित किया गया है, मतलब ये वर्चुअली साथ ही साथ में फिजिकली इसको आयोजित किया गया है। कुछ नेता यहाँ पर अवेलेबल थे, कुछ वर्चुअली इसमें ज्वाइन किए थे। तो जी सेवन देशों के नेताओं का ये जो सैंतालीसवां संस्करण है इसको हाल ही में ब्रिटेन यूके देश में आयोजित किया गया है। वर्ष 2021 के लिए इस दिवस की, इस इवेंट का जो थीम हो जाएगा वो हो जाएगा बिल्डिंग बैक बेटर। ये इसको याद रखेंगे, ये इसका थीम हो जाएगा। This is very important. G seven में कौन-कौन से देश होते हैं? तो जी सेवन में कुल सात देश होते हैं, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएस। ये सभी देश उसमें शामिल होते हैं। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश करें।